तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो हम लोग करते हैं। इसमें कहता है as the given figure a small a ball P, ये जो बॉल है वो बॉल पी है, दिस इज बॉल पी जहाँ आपको दिख रहा है, और ये ball P slide down the quarter of the circle, ये सर्कल है, सर्कुलर पाथ है, इस सर्कुलर पाथ से बॉल नीचे आएगा, ठीक है। तो आ, यहाँ पर एक अगर इसका मास m है, ठीक है, इसका mass hit another ball of equal mass, तो यहाँ पहले से ही एक पड़ा था रेस्ट में, ठीक है, तो ये P तो ऐसे आएगा, इस रास्ते से आएगा और आके Q को हिट करेगा यहाँ पे, ठीक है, जो कि सेम मास के है, तो कोलिजन हो गया। और neglect the friction, assume the collision elastic, क्या है, इलास्टिक कोलिजन है, ठीक है। तो अगर कोलिजन इलास्टिक है तो वेलोसिटी ऑफ Q, देखो हम सबको पता है elastic collision between the same mass, अगर एक एम मास है जो रेस्ट में है और ये टेन मीटर पर सेकेंड से आ रहा है और दूसरा मास भी एम है और वो रेस्ट में है, तो जब ये इसको हिट करेगा, समझ रहे हो, जब ये, ये इस, ये इसका स्पीड वी वन था, जब ये हिट करेगा तो ये जो दूसरा वाला मास है वो आगे मूव करेगा, जो दूसरा वाला मास है वो टेन मीटर पर सेकेंड से आगे चले जाएगा और ये जो पहला वाला मास था वो रेस्ट में आ जाएगा, ठीक है। मतलब कुल मिला के जो स्पीड है वो इंटरचेंज हो जाती है, स्पीड इंटरचेंज या और वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाती है, वेलोसिटी इंटरचेंज हो जाती है elastic collision between the same mass. Clear हुआ कॉन्सेप्ट। तो अगर मैं इसका स्पीड निकाल लूँ, पहले वाले का स्पीड निकाल लूँ, ये अगर यहाँ से आता है, ये वर्टिकली यहाँ से नीचे आता है, तो वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट कितना होता है, रेडियस की रेडियस कितना है यार, ट्वेंटी मीटर, समझ रहे हो। तो third equation of motion Y axis में लगा दो, B square minus U square equal to two S in Y axis. अगर मैं इसको वाई एक्सिस में लगा देता हूँ तो फाइनल स्पीड जो है वो two A G H under root आ जाएगा, और टू और जी की वैल्यू टेन है और हाइट जो है वो ट्वेंटी है और ये सब कुछ अंडर रूट। तो कुल मिला के आ, तुम देखोगे कि इसकी जो फाइनल स्पीड आ जाएगी टू ट्वेंटी, हाइट ट्वेंटी सेंटीमीटर है तो ये मीटर में आ जाएगा, ठीक है, तो ये मीटर में आ जाएगा। तो कुल मिला के ये, ये पॉइंट इसे ख़त्म हो जाएगा, ये टू मीटर पर सेकेंड से हिट करेगा, ठीक है। तो जब ये यहाँ पर आएगा, यहाँ पर P वाला आएगा, दिस इज P, तो P यहाँ पर हिट करेगा बेसिकली कितने से भाई, तो P यहाँ हिट करेगा टू मीटर पर सेकेंड से। तो अगर P यहाँ से टू मीटर पर सेकेंड से हिट किया तो ये अगेन ये क्या है, रेस्ट में आ जाएगा और ये टू मीटर पर सेकेंड से आगे जाने लगेगा Q। मतलब ये यहाँ पर इस, इस पॉइंट का सिनेरियो देखोगे तो इस पॉइंट पर जो है वो P जो है वो रेस्ट में आ गया, जो कि पहले कोलिजन से पहले इसकी वेलोसिटी जस्ट कोलिजन से पहले कितनी थी, 2 मीटर, और ये अपनी 2 मीटर वाली जो वेलोसिटी है वो Q को दे देगा और Q 2 मीटर पर सेकंड से आगे जाने लगेगा। बराबर आ रहा है, बात समझ में आया? तो 2 मीटर पर सेकंड, बहुत आसान है, वेलोसिटी जस्ट इंटरचेंज हो जाएगी। Thanks for watching this video, bye bye, take care.